हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel beauty with Nilu में और मैं बोल रही हूँ नीलू। और देखिए, आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा वीडियो लेकर आई हूँ जो कि आपके बहुत ही काम आने वाला है। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अच्छी अच्छी प्यारे प्यारे कमेंट करें। और देखिए, मैं आज लेकर आई हूँ डिटेंस की वीडियो। de-tan जो आपके चेहरे पे धूप में आने जाने से टेन हो जाते हैं, फेस पे धूल मिट्टी से गंदगी जम जाती है, और उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होता है de-tan. और देखिए, मैंने पहले इनके सारे हेयर को कवर कर लिया है बेल्ट से और अभी मैं इनकी चेहरे फेस की पहले करने वाली हूँ क्लीनिंग। और क्लीन करने के बाद में फिर देखिए आगे बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखते रहें बस मैंने किस तरह से किया है। मैंने देखिए क्लीन क्लींजिंग मिल्क लगाने के बाद और मैंने आयुर का क्लींजिंग मिल्क यूज़ किया है यहाँ पे इनके फेस पे। और आप देखिएगा इनके फेस पे कितना अच्छा ग्लो और कितना अच्छा रिजल्ट आने वाला है। और फाइनल रिजल्ट के लिए आप लोग को बने रहना होगा वीडियो में। और देखिए अभी मैं हल्के हाथों से इन्हें क्लीन कर रही हूँ मसाज देते हुए इनके फेस को, क्योंकि जितनी भी धूल मिट्टी और गंदगी जमी हो वो निकल जाएगी अच्छे से। और देखिए अभी मैंने स्प्रे करके क्लीन कर लिया इनके फेस को। और आप मेरे वीडियो से बहुत ही अच्छे से देख कर कर सकते हो आप घर पे। और मैंने कौन सा प्रोडक्ट लिया है मैं बाद में बताऊंगी, पहले आप देखते रहें वीडियो को। और देखिए क्लीनिंग करने के बाद मैं इन्हें फिर स्क्रब दूंगी हल्का सा, क्योंकि इनके थोड़े से ब्लैक हेड्स हैं नोज़ के इधर, तो इसलिए स्क्रब करने से वो थोड़ा कम हो जाएगा। और आप चाहो तो इसे अवॉइड भी कर सकते हो स्क्रब, अगर नहीं तो ज़रूरत नहीं है तो नहीं भी कर सकते, आप डायरेक्ट de-tan भी कर सकते हो। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है de-tan करने से। और आपको ये जो मैं करने जा रही हूँ अभी इनके देखिए स्क्रब बस ज़्यादा नहीं, एक दो या दो से तीन मिनट का ही de-tan का स्क्रब स्क्रब करना है आपको हल्के हाथों से। कोई भी स्क्रब ले सकते हो। और जैसा कि मैं बोली कि आप चाहे तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हो, अगर ज़रूरत नहीं है तो आप यूज़ ना करें, क्योंकि स्क्रब की इतनी ज़रूरत नहीं होती है। आप डायरेक्ट भी टेन डिटेनिंग क्रीम लगाकर आप मसाज देते हुए रिमूव कर सकते हो। और देखते रहिए मैं किस तरह से करती हूँ। पर इन्हें थोड़ी सी स्क्रब की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने इनके फेस पे स्क्रब दिया है। और अभी मैं स्क्रब कर रही हूँ, दो दो से तीन मिनट का मसाज देना है स्क्रब से। और आप facial करते वक्त भी दो से तीन मिनट का मसाज दे सकते हो। और स्क्रब ज़्यादा करना भी नहीं चाहिए और स्क्रब कभी भी हल्के हाथों से ही करें आप लोग।
क्योंकि स्क्रब में जो दाने होते हैं, स्पॉट होते हैं, अगर आप हाथ को दबा कर अगर आप इससे मसाज देंगे तो बाद में रेसेस निकलने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए स्क्रब को ज़्यादा दबा कर ना करें, हल्के हाथों से ही मसाज दें। और देखिए अभी स्क्रब भी हो गया है इनका और अभी मैं करने वाली हूँ इनके de-tan. और स्क्रब के बाद मैंने हल्का सा मसाज दिया है और मैं क्लीन क्लींजिंग मिल्क यूज़ करते वक्त भी हल्का उन्हें मसाज देते हुए ही मैंने क्रीम को निकाला है। और ये स्क्रब को भी मैंने मसाज दिया है दो से तीन मिनट का। और ये सारा प्रोसेस में आपको बीस से पच्चीस मिनट में हो जाता है। और अगर आप अगर स्क्रब नहीं करेंगे तो बीस मिनट तो काफ़ी होता है de-tan में, क्योंकि देखिए अभी ये जो है बीस से पच्चीस मिनट काफ़ी होता है डिटेनिंग के लिए। और देखिए अभी मैं डिटेनिंग क्रीम लगा रही हूँ और इससे इनके चेहरे पे काफ़ी सारा ग्लो आने वाला है, क्योंकि धूप में ज़्यादा जाती हैं, इन्हें धूप में ही आना जाना होता है, तो इसके वजह से टेन आए हैं फेस पे। और देखिए मुझे ना ब्रश से भी आप ये क्रीम यूज़ कर लगा सकते हैं, पर मैंने ऐसा नहीं किया है, मुझे हाथों से लगाना ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि ब्रश से करने में थोड़ा समय लग जाता है मुझे और मैं हाथ से फटाफट लगा लेती हूँ। आप चाहे आप जैसे भी कर सकते हो, आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हो इसके लिए। और ये मैं आँखों के नीचे भी लगा रही हूँ, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने आँखों के नीचे क्यों लगाया। ये डिटेनिंग क्रीम से कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बहुत ही अच्छा है ये। और ये प्रोडक्ट जो है आई आँख के नीचे लगाने से जो आँख के नीचे आपके काले घेरे होते हैं वो भी कम हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने आँखों के नीचे भी इन्हें यूज़ किया है। और de-tan जो है एक तरह का bleach ही होता है ये भी, पर bleach से आपको थोड़ी सी ईचिंग वगैरह होती है और थोड़े हार्ड होते हैं, उन्हें आँखों के नीचे यूज़ नहीं करना होता है bleach को, वो भी अच्छा होता है। और वो क्या है, bleach आपके जो हेयर होते हैं फेस पे उसे ब्राउन कर देता है, और de-tan में ऐसा नहीं होता है, आपके फेस को ब्राउन नहीं करता है। और ये सारे de-tan जो है bleach का ही सारा काम करता है ये भी, और बहुत ही अच्छा है। ये जो मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ इससे ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। मैंने बहुत सारे क्लाइंट पे यूज़ किया है ये वाला और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है इसका, और मैं खुद भी यूज़ कर चुकी हूँ। मैं कभी आपको वीडियो पिछले वीडियो में मैंने अपलोड किया है और फिर कभी आपको बना कर दूँगी। बहुत ही अच्छा है ये प्रोडक्ट। और de-tan के लिए तो आप रागा का भी ले सकते हो, बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं, अभी बहुत सारे आए हैं, तो आपको जो भी सूट करे आप कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। de-tan बहुत ही अच्छा चीज़ होता है।
और देखिए मैंने लगाया और इनके फेस पे करीब दस मिनट आप रख, किसी भी क्लाइंट पे आप दस मिनट रख सकते हो। वैसे आठ मिनट से भी हो जाते हैं अगर आपके क्लाइंट को थोड़ी जल्दी है तो आठ मिनट में भी आप ये क्रीम रिमूव कर सकते हो। और देखिए अभी मैं किस तरह से इनके फेस पे मसाज देते हुए रिमूव करने वाली हूँ इनकी क्रीम। और अभी मैं अच्छे से इनके फेस पे मसाज दूँगी, क्योंकि मसाज देने से जो स्किन है अच्छी होती है, टाइट होती है और फेस पे ग्लो आते हैं तो मसाज ज़रूर दें क्लाइंट के फेस पे। और अगर आप पैसे लेते हो तो मसाज देना ज़रूरी होता है, जिस हिसाब से आप पैसे ले रहे हो क्लाइंट से और मसाज देंगे अच्छी तरह से तो क्लाइंट भी आपके खुश होंगे, क्योंकि उन, उनका अगर पैसा लगता है तो वो सोचते हैं कि हाँ बहुत ही कम वर्क हुआ और फट से हट गया, ऐसा नहीं है। अगर आप पैसे लेते हो तो ईमानदारी से उन्हें अपना वर्क करके दो और अपने किसी भी काम को ईमानदारी से करते रहना ही चाहिए। और मैं बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मैं कि ये डिटे ये de-tan में, ये facial में, किसी भी चीज़ में मसाज जितना हो सके मैं दे देती हूँ जितना ज़रूरत है। और ज़रूरत से ज़्यादा भी मसाज ना दें चेहरे पे। और de-tan करते वक्त मसाज ज़रूरी होता है, मसाज देते हुए ही क्रीम को रिमूव करना होता है। और facial में तो पहले ही हो जाता है, उसे मसाज क्रीम से मसाज होते हैं, पर de-tan में ऐसा नहीं होता है। पहले हम क्रीम अप्लाई करते हैं और उसके बाद हमें हटाना होता है वो, तो मसाज देते हुए हटाना है। और ये बहुत ही अच्छा चीज़ है, आप सभी के किन्हीं भी फेस पे कर सकते हो और ये टीनेज की बच्चियाँ भी कर सकती हैं, इसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, ये सभी एज के लोगों के लिए होता है और बहुत ही बेस्ट है। de-tan बच्चे लोग भी धूप में आते जाते हैं, लड़कियाँ लोग कम एज की, धूप में आने जाने से उनके फेस पे ये टेन हो ही जाते हैं। तो टेन को रिमूव करने का बहुत ही अच्छा तरीका है और आप घर पे भी खुद से भी ये कर सकते हो प्रोसेस, बस बट मसाज का आपको ध्यान देना होगा कि उल्टे सीधे ना करें। कभी भी मसाज देते वक्त ऊपर साइड से ही फेस को ये राउंड राउंड सर्कल में करते रहें। और देखिए मैं किस तरह से इनकी मसाज करते हुए सारे रिमूव करूँगी क्रीम। और बने रहिए वीडियो के अंदर फाइनल रिजल्ट के लिए। और ये जो मैं de-tan कर रही हूँ ये नेचर्स के हैं और नेचर्स के एरोमा थेरेपी ब्यूटी सोल्यूशन है और लेक्टोटेन के लिए remedy for sun tan removal with milk vitamin A extract है। तो ये बहुत ही अच्छा है और जैसा कि मैंने बोला, अभी आप इनका रिजल्ट देखेंगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा और बिल्कुल भी bleach के तरह ही होता है। और मसाज देखिए अभी इनकी लगभग कंप्लीट होने वाली है।
और bleach bleach करने से मतलब सभी को सूट नहीं होते हैं, जैसे कि रेसेस निकल आते हैं, दाने निकल आते हैं, तो ऐसा नहीं, वो सब चीज़ से आपको बचना है तो de-tan करें, क्योंकि bleach सभी को सूट नहीं करते हैं। खुद मुझे जिनकी स्किन सेंसिटिव होती है तो उन्हें बहुत ही ध्यान देना होता है bleach करते वक्त। bleach भी कोई बुरी चीज़ नहीं है, बहुत ही अच्छी है, बशर्ते अगर आपके फेस पे सूट करते हैं तो। सभी अपने अपने जगह अच्छे ही होते हैं। और ये देखिए अभी इनका रिज़ल्ट कैसा आया, फाइनल रिज़ल्ट बहुत ही सुंदर और इन्हें बहुत ही अच्छा लगा करके। और आप लोगों को कैसा लगा मेरा यह वीडियो, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं और एक लाइक तो ज़रूर बनती है। मिलते हैं अगले वीडियो में।